हाय दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं हूं आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA और आज लेकर फिर वही दिल लाया हूं। <laughs> दिल यानी बिल क्या लेकर आया हूं बताता हूं। एक टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हालांकि मैं पहले बता चुका हूं, लेकिन शायद मेरी कही हुई बातें अब सही साबित हो रही हैं जो मैंने चार महीने पहले शायद वीडियो बनाया था कि ज़्यादा अभी क्या हुआ था कि ब्रिटेन में एक स्टडी हुई थी जी, इंजेक्शन डेक्सामेथासोन का बहुत बढ़िया रोल है जी, फलाना है ढिमका। हमारे हिंदुस्तानी तो वैसे भी एक पता चलने की देर है कि भाई ट्रंप को ये दवाई दी गई है, सब वही लिखना शुरू कर देंगे। अब कल सल सबसे सबने फेमोटिडिन लिखनी शुरू कर दी है, कल सबने विटामिन डी लिखना शुरू कर दिया है, सबने ये करना शुरू कर दिया है। हालांकि ट्रंप को भी स्टेरॉयड दिए गए, डेक्सामेथासोन इंजेक्शन दिया गया, लेकिन मैं क्या बताने जा रहा हूँ, मैं ये बताने जा रहा हूँ कि ये जो स्टेरॉयड हैं, ये जो डेक्सामेथासोन इंजेक्शन है या दूसरे टाइप के प्रेडनिसोलोन है, मिथाइल प्रेडनिसोलोन है, ये कब देने हैं और कब नहीं देने हैं, क्योंकि ये मरीज की कंडीशन को आर भी कर सकते हैं और पार भी कर सकते हैं। समझ गए? समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? आर और पार का मतलब पता है ना कि ठीक भी कर सकते हैं और ख़राब भी कर सकते हैं। बिल्कुल आप एक एज के ऊपर चल रहे होते हो, यूं भी हो सकता है मामला, यूं भी हो सकता है आपकी दवाइयों की वजह से। तो यही बताने जा रहा हूँ कि आखिर ये स्टेरॉयड कब देने हैं और कब नहीं देने हैं। ठीक है, देखो जनरली क्या हो रहा है कि copy paste treatment हो रहा है कि जहाँ पे ये लिखा होता है जी बस ये एक डॉक्टर का पर्चा है और सब जूनियर डॉक्टर उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं, ये फलाने ने बता दिया उसको शुरू हो गए। तो copy paste treatment बहुत हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है। और उसमें सबसे ख़तरनाक चीज़ है copy paste treatment में tablet methyl prednisolone, prednisolone, Dexona यानी कि स्टेरॉयड और इंजेक्शन स्टेरॉयड के डेक्सामेथासोन। ये एक रिसर्च हुई है, हालांकि मैं पहले ही बता चुका था, मैं इस बात पे पहले भी सेटिस्फाई नहीं था कि हर पेशेंट को स्टेरॉयड देने चाहिए। ये मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, अगर आप देखना चाहें तो तीन महीने चार महीने पुराना मेरा वीडियो उठा के देख लें। आज वो रिसर्च के बाद वही बातें सामने आ रही हैं जो मैंने उस समय बोली थी। मैंने कहा था बी केयरफुल, बहुत केयरफुल रहो, ये सब मत करो, क्योंकि आपका पेशेंट अगर अपने आप ठीक हो रहा होगा तो आप उसको दवाइयों से ज़रूर इधर उधर कर देंगे, जिसके बाद मुसीबत बढ़ सकती है। कहाँ पे स्टेरॉयड देने और स्टेरॉयड के साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं। देखो कोरोना के पेशेंट में स्टीराइड के इंडिकेशन सिर्फ दो हैं। पहली चीज़, अगर पेशेंट की ऑक्सीजन कम हो रही है, 94% से कम नीचे जा रही है, तो स्टीराइड देना है, नंबर वन। नंबर टू, अगर उसका सी आर पी ट्वेंटी से ऊपर है तो स्टीराइड देना है। ये दो चीज़ें तो आप मान लो कि एक तो सी आर पी लेवल बहुत हाई है तो आप दे सकते हैं, दूसरा अगर पेशेंट की ऑक्सीजन कम हो रही है, 94% से कम हो रही है तो भी आप दे सकते हैं। पहले हफ्ते में स्टीराइड अवॉइड करें जितना आप कर सकते हो।
ये भी एक रिसर्च हुई है। और मैं वैसे भी मैं नहीं देता हूँ पहले हफ्ते में, कोशिश करता हूँ। वो बात अलग है कि पेशेंट आते ही एक हफ्ते के बाद है, टेस्ट ही चार पाँच दिन बाद कराते हैं तो आते आते उनको एक हफ्ता हो ही जाता है। तो कोशिश करें कि शुरू में एकदम से स्टीराइड मत दें, और अगर देना है तो सेकेंड वीक से स्टार्ट करें, नंबर वन। फिर मैंने बता रहा हूँ ऑक्सीजन कम हो, हाइपोक्सिक पेशेंट में ही इसका रोल है। मॉडरेट टू सीवियर केसेस में देखा गया है कि बहुत अच्छा रोल है। माइल्ड केसेस में जहां पेशेंट अपने आप ठीक हो रहा है वहां पे स्टीराइड देके उसको कॉम्प्लिकेट मत करें। ऐसा भी हो सकता है आपका पेशेंट अपने आप ठीक हो जाता, लेकिन आपने उसको स्टीराइड दे के उसकी ऐसी तैसी कर डाली, बिना बात के कॉम्प्लिकेशन हो गई। और कौन से पेशेंट होते हैं ऐसे जहाँ पे ऐसी कॉम्प्लिकेशन होने का डर रहता है? शुगर के पेशेंट और बीपी के पेशेंट, हार्ट के पेशेंट जिनकी हार्ट की मसल्स वीक हो चुकी हैं, किडनी के पेशेंट, मल्टीपल ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जहाँ पे स्टीराइड और अंडरलाइन किसी को मान लो यूरिनरी इन्फेक्शन था तो आपने स्टीराइड दे दिया बिना बात के और फैल गया, यूटीआई था, सेप्सिस हो गई, सेप्टिक हो गया और पेशेंट चला गया। बताओ उस पेशेंट को जिसको यही ज़रूरत थी स्टीराइड की, उसको मत दो दोस्तों, मत दो। ये जो Copy paste ट्रीटमेंट हो रहा है ये बहुत खतरनाक है। अभी महाराष्ट्र में मैंने बताया था, एक होर्डिंग लगवा दिया था किसी कार्य-, कार्यकर्ताओं ने शिवसेना के कि ये डेक्सोना गोली दे दें रात को अगर आपको सांस लेने में दिक्कत हो तो। ऐसे नहीं होता, अपने डॉक्टर से पूछ के करें, बेटर होगा। अपना सेल्फ ट्रीटमेंट मत करें, Copy paste ट्रीटमेंट मत करें। ये Copy paste जो ट्रीटमेंट होता है ना, ये बहुत खतरनाक है। तो मैंने आपको बता दिया कौन से पेशेंट में देना है, कौन से में नहीं देना है। तो एक छोटा सा वीडियो था स्टेरॉयड के मिसयूज़ के ऊपर और यूज़ के ऊपर। ये एक चमत्कारी दवाई भी साबित हो सकती है उन पेशेंट्स में जो सीरियस पेशेंट हैं, जहाँ पे ऑक्सीजन कम है, वहाँ पे बहुत अच्छा रोल है, पेशेंट बचा भी लेती है, जान भी बचा देती है, लेकिन ये जान ले भी सकती है अगर आप बिना किसी कॉम्प्लिकेशन के पेशेंट को दे रहे हैं जिसको कोई प्रॉब्लम नहीं थी, सिर्फ शुगर का पेशेंट था, सब कुछ नॉर्मल था और आपने उसको पहले दिन से स्टेरॉयड हाई डोज देके उसकी ऐसी तैसी कर दी। जब मुझे कोविड हुआ था तब मुझे भी बोला गया था कि आप स्टेरॉयड ले लो हाई डोज, मतलब कि ये ले लो वो ले लो। मैंने कहा नहीं लूँगा, बिल्कुल नहीं लूँगा। क्यों लूँ मैं, मुझे ऐसी प्रॉब्लम क्या है जो मैं लूँ? मेरी ऑक्सीजन नॉर्मल थी, मेरा सब कुछ नॉर्मल था। तो मैंने आ, सिर्फ मुझे थोड़ा सा एलर्जी की प्रॉब्लम है तो मैंने बहुत ही माइल्ड, बहुत ही हल्की डोज में लिया था, नाम के बराबर। शायद वो भी एक शगुन पूरा करना था, मैंने शायद इसीलिए लिया था, वो भी एक दिन छोड़ के। तो और मैं जो जनरली यूज़ करता हूँ, मैं डेफ्लाकोर्ट देता हूँ जो कि ज़्यादा सेफ है बाकी स्टीराइड से, मिथाइल प्रेडनिसोलोन से, प्रेडनिसोलोन से, और लो डोज में स्टार्ट करता हूँ मैं मैं एकदम से हाई डोज नहीं देता हूँ। अगर जितने पेशेंट ने मेरे से ऑनलाइन कंसल्टेशन ली है उनको पता होगा कि मैं उनको ज़्यादातर डेफ्लाकोर्ट, डेफकोर्ट के नाम से जो आती है, मैं सिक्स एम जी स्टार्ट करता हूँ, मैं ज़्यादा हाई डोज नहीं देता हूँ। और मैं उनको ये भी बोलता हूँ कि आप अपने पेशेंट की शुगर वुगर बीपी सब चेक करते रहें। आपको भी बोलूँगा अगर आप स्टीराइड ले रहे हो अपनी शुगर बीपी रेगुलर चेक करते रहें। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA। और Copy paste ट्रीटमेंट करने की कोशिश ना करें, अपने आप ट्रीटमेंट करने की कोशिश ना करें।
ना करें, पर कुछ तो करो यार। करना क्या है, सब्सक्राइब करना है, ठीक है, वो तो आप कर सकते हो ना, उसमें Copy paste चलेगा। आप सिर्फ आपके यहाँ बटन लगा हुआ है, उस पर आपने सिर्फ आपने सब्सक्राइब करना है, बार बार नहीं करना है, नहीं तो अनसब्सक्राइब हो जाएगा। हमारे हिंदुस्तान में तो ये भी प्रॉब्लम है ना, पता ही नहीं लोगों को। चलो, thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA, और बने रहिए इसी तरह से मेरे साथ, और मैं लेकर चलूँगा इसी तरह कोरोना की बारात, फिर बनेगी बात। कभी खुशी कभी गम तारा रम पम पम, अजी ऐसे गीत गाया करो। ला रा ला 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 रा ला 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 ला, उठे सबके कदम देखो रम पम पम। यस, उठे सबके कदम देखो रम पम पम। हंसी मजाक चलता रहेगा। मेरे साथ अगर रहोगे तो मैं टेंशन नहीं आने दूंगा। मैं एक डॉक्टर की तरह बिहेव नहीं करता हूँ, जानबूझ के नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है डॉक्टर की शक्ल कितनी खतरनाक होती है। आपकी आधी बीमारी डॉक्टर की शक्ल देख के बढ़ जाती है। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी शक्ल ऐसी लगे आपको कि एक और आ गया <laughs> डराने के लिए। पहले ही लोग बहुत डरे हुए हैं। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA। बाय, शुभ रात्रि, शबा खैर।